आज हम बनाएँगे साड़ी रखने के लिए ऑर्गेनाइज़र। जैसी साड़ियाँ बहुत इकट्ठी हो रही हैं तो उनको एक में भर के रख देंगे इसके लिए। इसकी हमने इस तरह से तय कर लिए और इसका नाप ले लेते हैं। ये आ रहा है पंद्रह इंच, इधर पंद्रह इंच आ रहा है और चौड़ाई में आ रहा है ये बारह इंच। तो पंद्रह बाई बारह का हमें बनाना है। उसके लिए ऊंचाई हम कितनी भी ले सकते हैं, जितनी हमें ज़रूरत है, जितनी साड़ी रखनी है उतनी लेंगे। तो ये मैंने दो पीस लिए हैं, एक ऊपर के लिए, एक नीचे के लिए, एक बेस बनाएँगे। इसमें मैंने फोम, अस्तर और लाइनिंग मेन कपड़ा लगा के क्विल्टिंग कर लिए। इसका साइज़ भी वही है, पंद्रह बाई बारह इंच। अब इसके हम जो इसका बेस बनाएँगे उसके लिए लिया है मैंने, ये लंबाई में अट्ठारह इंच और चौड़ाई में रहेगा सत्ताईस। ये डबल कर रखा है मैंने, तो सत्ताईस दूनी चौवन इंच का लंबाई रहेगी इसकी। अट्ठारह बाई चौवन इंच का ये पीस लिया है एक। और ये दो बेल्ट लिए मैंने, ये दो बेल्ट तैयार कर लिए इसी कपड़े की, पैंट का कपड़ा है ये। सत्ताईस इंच की बेल्ट लिए हैं ये दोनों तैयार करके। और एक ये चैन लेंगे, इसमें ये दो रनर डालने हैं। चैन की लंबाई है उनतीस इंच, ट्वेंटी नाइन इंच की ये चैन ली है मैंने। अब इसको सिलना किस तरह से, ये नीचे वाला पीस है, इसको जो बेस बनाएँगे इससे सीधे पे सीधा मिलाते हुए इस तरह से यहाँ से सिलाई करते हुए इसको इसको घुमाते जाएँगे और सिलते जाएँगे, चारों तरफ से इसको सिल देंगे। अब ये ऊपर वाला है, इसमें ये चैन में दोनों रनर डालने के बाद हमें इस तरह से ये सिलनी है। ऐसे घुमाते हुए इसको सिल देंगे तीन तरफ और फिर दाब सिलाई लगाते हुए इसको इसी तरह जोड़ देना है। तो ये मैंने इसको दोनों में जोड़ दिया है और दाब सिलाई भी लगा दी है। ये चारों तरफ से इस तरह से, ये नीचे का है, ये बेस है और ये ऊपर में है। अब इसको सीधा करके दिखा देते हैं। इस तरह सीधा है। इसमें मैंने दाब सिलाई लगाते हुए चारों तरफ और तैयार कर दिया है। अब इसमें साड़ी रख के और दिखा देते हैं। इसमें कम से कम बीस पच्चीस साड़ियाँ आराम से आ जाएंगी। तो ये इसमें सारी साड़ियाँ भर दी हैं मैंने। एक बार खोल के दिखा देती हूँ।
देखिए, इस तरह की साड़ियाँ हैं जो रोज़ नहीं पहनी जाती कभी कभी पहनी जाती हैं और अलमारी में भीड़ हो जाती है, इसीलिए इसमें भर के रख देंगे। और एक तरफ़ अगर मेरी बनाई वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।